Hello दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में बताने वाले हैं आप लोगों को कि ग्रुप डी का 2024 का वैकेंसी आ चुका है और कितना वैकेंसी है, किस जोन से कितना वैकेंसी है, लास्ट डेट कब तक है, फॉर्म कब तक आएगा, ये सारा कुछ हम आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं। और इससे पहले हम आप लोगों को बता दें कि हमारा जो ये चैनल है, इस चैनल पे आप लोगों को ग्रुप डी की तैयारी भी कराई जाएगी। तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा ताकि हर एक अपडेट का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर आता रहे। तो चलिए बताते हैं आप लोगों को क्या है। देखिए आप यहाँ पे हेडिंग देख पा रहे हो, ये जो है railway group D रिक्वायरमेंट 2024 को लेकर के न्यू वैकेंसी को लेकर के सूचनाएं हैं। क्या है पूरी सूचनाएं, चलिए आपको बताते हैं। सबसे पहले आप देखिए यहाँ पे दिया गया है ऑर्गेनाइजेशन क्या है, railway requirement board group D, ठीक है। जॉब से आपके पास देख लीजिए कितना है यहाँ पर, है ना, एक लाख तीन हजार सात सौ उनहत्तर, ठीक है, ये आपका पोस्ट है। और इसमें जो क्वालिफिकेशन मांगा गया है वो टेंथ एंड आईटीआई मांगा गया है। सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा, टेंथ एंड आईटीआई है। यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है, और नहीं है, एक रहता है और, और के बाद क्या होता है, या तो आप टेंथ पास करोगे या तो फिर आईटीआई पास करोगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आप देख पा रहे हैं यहाँ पे एंड का सिंबल लगाया गया है, दोनों डिग्रियां आपको चाहिए यहाँ पर। सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, रिटन एग्जाम होगा, पीईटी होगा और डीवी मेडिकल होगा, ठीक है। उसके बाद ऑनलाइन अप्लाई डेट है, last date, last online apply date, यानी कब से ये ऑनलाइन होगा, तो ये लास्ट वीक ऑफ जनवरी 2024 टेंटेटिव है, यानी कि ये थोड़ा सा आगे पीछे हो सकता है, लेकिन कंफर्म है कि आप लोगों का वैकेंसी आ चुका है। Last date offline apply, offline जो ये अप्लाई होगा वो फरवरी में, last date online sorry online apply जो होगा वो फरवरी में 2024 तक आपको दिया गया है। वेबसाइट भी आपको, मतलब ये जो मेंशन किया है प्राइवेट वेबसाइट है, इसको आप छोड़ दो, ठीक है। अब यहाँ पे आते हैं हम रिक्वायरमेंट प्रोसेस क्या है पोस्ट एंड वैकेंसीज में। यहाँ पे आप देखोगे वर्कशॉप में कितना है, असिस्टेंट ब्रिज में कितना है, असिस्टेंट सी एंड डब्ल्यू में कितना है, असिस्टेंट डिपोट में कितना है और असिस्टेंट लोको सेड में कितना है। इस प्रकार से आपको यहाँ पे टोटल वैकेंसीज आपको दे दिया गया है, ठीक है। बात समझ में आई कि नहीं। इसके बाद चलते हैं महत्वपूर्ण बिंदु। सबसे महत्वपूर्ण बिंदु तो यह है कि आप लोग बार बार सोचते हो कि किस जोन में आ, कितना वैकेंसी है, और आप लोग फॉर्म निकलने वक्त वहाँ पे सोचते हो कि कहाँ से भरेंगे फॉर्म, कितना भरेंगे, आ, मतलब कि किस जोन से भरना है, बहुत परेशानी होती है। तो आप लोग अभी से सोच कर रखो किस जोन में कितना है। जैसे सेंट्रल जोन की बात करें तो यूआर में पैंतीस सौ संतानवे, एस सी में तेरह सौ अड़तीस और एस टी में सात सौ उनसठ है, ओबीसी में पच्चीस सौ छब्बीस है, ई डब्ल्यू एस नौ सौ पैंतीस और टोटल हो जाएगा नौ नौ हज़ार तीन सौ पैंतालीस। ईस्ट सेंट्रल रेलवे में हो जाएगा तेरह हज़ार तेरह सौ उनहत्तर, एस सी में पाँच सौ पचपन, एस टी में तीन सौ पच्चीस, ओ बी सी में तीन सौ छप्पन और ई डब्ल्यू एस में तीन सौ अंठावन है। इस प्रकार से आप यहाँ पे सारा का सारा स्क्रीनशॉट ले सकते हो और सबका टोटल यहाँ पे डिटेल दिया गया है, ठीक है। इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट बात है एज के बारे में, तो रिक्वायरमेंट जो है यहाँ पे एज क्राइटेरिया जो है वो ग्रुप डी एज लिमिट जो है आपका वो बता रहा है, ठीक है। Candidate age should be between 18 से 33 साल, फर्स्ट जनवरी 2024, यानी कि पहला जनवरी 2024 को जो है आपको 18 से 33 साल का होना चाहिए आपका। एज रिफ्लेक्शन की बात करें तो पाँच साल applies to S C S T on three years off for OBC candidate, ठीक है। एस सी एस टी को पाँच साल मिलेगा और तीन साल की छूट मिलेगी ओबीसी कैंडिडेट को। तो ये था पूरा का पूरा अपडेट। आगे जो भी अपडेट आएगा हम आपको इस वीडियो मतलब वीडियो के माध्यम से आप लोगों को देंगे, ठीक है। इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर जाए। मिलते हैं अगले वीडियो में, थैंक यू.